हाँ चलो एक पाइप एंसे स्टनिकी कॉपी देदो ना मैंको चलो टाइप फस्ट का सवाल नंबर 10 मेंने करवाया था क्या नहीं करवाया चलो देखो टाइप फस्ट का सवाल नंबर 10 पाइपो टंकी टाइप पास सवाल नमबर दस है ना दो पाइप पाइप A और B है ना पाइप A और B है ना साड़े से तिस मिनट और पैतालिस मिनट अच्छा साड़े से तिस को 75 बटा दो लिख सकते हैं है ना देखो से तिस एंड हाफ से तिस दो नी चहुतर चहुतर और एक पिचप्तर है ना पिचप्तर बटा दो मिनट अब देखिया जब LCM लेंगे फ्रिक्शन में तो सिर्फ उपर वाले करो 45-45 का LCM आएगा 225 तो 225 लीटर का हमने टेंक बना लिया 55-45 का LCM निकाल लोगे निकाल ले ना जैसे निकाल लो है ना 5-5 से डिवाइड करके इसे गुणा करके है ना 45-45 से 5 बार जाएगा 5 बार दोनों ही भरने वाले हैं अच्छा दोनों ही भरने वाले हैं ठीक है अच्छा इससे 6 बार कितनी बार जाएगा 6 बार ठीक है ना इस सवाल तो करवाय था अरशायद मैंने है ना तो फिर डबल डबल क्यों करवा रहे हैं इसको कौन बोला नहीं करवाया है तो याद आया यह सवाल बताया है न मैंने चलो इतनी दिर में हो जाएगा फिर से देखो इच्छे आएगा के नहीं आएगा क्लियर इतनी बात आएगा क्या इच्छे कहां से आएगा दो तो बोल रहें आएगा इधर देखो तो ताइम इंटू एफिशियनसी बराबर होता है वर्क है न तो ताइम इंटू एफिशियनसी बराबर वर्क क्लियर समय रखो 75 बटा दो एफिशियनसी निकाल लिए कार्य 225 से आ जाएगा यहां से एफिशियनसी समय गुना efficiency बराबर कारिया formula में रखो जब भी दिक्कता है पर चप्तर से तीन बार जाएगा धिमे धिमे करें काटलना तीन दूनी छे तो efficiency कितनी आ गई छे अब क्या करना है दोनों को एक साथ खोला गया ठीक है थोड़े समय बाद B को बंद कर दिया टंकी 30 मिनट में भर गई दोनों को एक साथ खोला गया है न और कुछ समय बाद किसको बंद कर दिया B को B को बंद कर दिया और टंकी 30 मिनट में भर जाती है पूरी है न इसको side में लिख दो time into efficiency बराबर work 75 बटा दो into efficiency बराबर work कितना है 225 75 से 3 बार पिंदू नहीं 6 तो efficiency कितने आएगी 6 clear B को close किया ताकि टंक पूरा कितने टाइम में भर जाए 30 मिनट में 30 मिनट में पूरा टंक भर जाए अब देखिए आपे B गया तो कौन बचा A अब देखिए आँसे A ने पूरे 30 मिनट काम किया कर लोगे अब तो कर लोगे कि नहीं कर लोगे ये बताओ तो कर ले ना चलो करी देता हूँ अग A 30 मिनट A 30 मिनट में कितना काम करेगा 180 करेगा ना तो 235 में से 180 कर दिया A ने तो B के लिए कितना बचाया 45 माइनस करे 27-27-45 बचा B के लिए यहने कि B यहां से यहां तक 45 काम करके गया और B की चाल 5 है हर मिनट 5 लिटर तो 45 लिटर में 9 मिनट लगे होंगे B हर मिनट 5 लिटर पानी डालता तो 45 लिटर डालने में 5-5-5-5-9 बार 9 मिनट मैं रहे कभी तो हां किया करो साथ में क्या 2-3-4 लोगी बोलते बागी सब देखते रहते यह पता है यह क्या खराबादत है खराबादत यह है कि जो छुट्टिया मिलती है न तो पढ़ते नहीं यदि घर में बेटके घोटे ने लग जाए ना चीज़ों को तो क्या नहूं और जब पुरानी चीज़े या दिलाता हूं मैं या कुश्चन बाई कुश्चन तो ऐसा चेहरा बनाते ऐसे पहली भारी पढ़ा रहा हूं चीज़े मैं हर दिन पढ़ाऊ तो भी एक्सप्रेशन वेसी रहते है समय बराबर कार रिबटे शम्ता अच्छा काम कितना किया इस बी नहीं पेतालिस और एफिशेंसी कितनी है बी की पाँच पुछो उससे पुछो बी से देखो बोल रहे हैं तो नो मिनट कितने मिनट नो मिनट क्लियर है क्या यह यह जो संडे आ रहा है न इस संडे पे टाइम एड़ वर्क पाइप और सिस्टम दोनों टोपिक का इकठा टेस्ट है समय और कार्य और पाइप और तंकी है न ध्यान रखने ओनलाइन थोड़े न रहेगा टेस्ट भी ओनलाइन कितना आएगा टाइम बराबर नो मिनट क्लियर है सबन चलो ग्यारा पर आजाते हैं हाँ कॉपी कर लो इसको मिटा दो क्या रफ कर दो इसको हो गया सभी का हाँ देखो सवाल नमबर 11 कुश्यून नमबर 11 एक से टेंक को तीन गंटे में भरता है क्या अनसरा है इसका ग्यारा वी चार घंटे में भरता है अच्छा ठीक देख लेते हैं और C एक घंटे में खालि करता है C एक घंटे में खाली कर रहा है ठीक है चलो 3-4-1 का LCM 12 लिटर का टेंक मान लेते हैं 3-4-12 4-3-12 1-12-12 में 12 भर रहा है भर रहा है और ये खाली कर रहा है भर रहा है वो positive आएगा जो खाली कर रहा है वो negative आएगा clear अब देखिया है अपर कहानी क्या है सुनिया A को शाम 3जजबगे B को 4जबगे C को 5जबगे खुला गया चलो देखो जरा A को कितनी जजब़गे खुला? 3जबगे 3जबगे खुला A को पिर 4 बजबगे किसको खुल दिया? B को चार बजे बी को भी खोल दिया तो बताईए चार बजे से ए और भी दोनों साथ हो गए क्या ए तो था ही तीन बजे ए को खोला है ना तो चार बजे ए और भी दोनों साथ में हो गए क्लियर अब इसके बाद सी को शाम पांच बजे खोला C को कब खोला शाम 5 बजे शाम 5 बजे खोला C को समझा रही बात यानि कि 5 बजे से ABC 3ों 7 हो गए चलो भी या तो A 3 से 4 एक घंटा चला पाईप A कितरे घंटे चला? एक घंटा एक घंटा में 4 लिटर पानी डाल दिया इसने बोलो डाल दिया के ने डाल दिया एक घंटे का चार लिटर न एक घंटे में दोनों ने मिला के साथ बताओ साथ लिटर डाला के ने डाला एक घंटे में इन दोनों ने मिला के कितना डाला साथ बोलो क्लियर है क्या इतनी बाद ए ने कितना डाला चार और ये और भी दोनों ने मिलके कितना डाला साथ अच्छा पांच बजे पांच बजे टेंक में ग्यारा लिटर पानी है क्या बोलो है क्या पांच बजे टेंक में कितना लिटर पानी है ग्यारा लिटर प्रेयर है क्या इतनी बात अब जब ABC तीनों चलते हैं तो होता क्या है इसका परिणाम माइनस पांच है क्या मतलब टेंक में पानी बढ़ेगा नी पांच बज़े से टेंक में पानी घटना चालू होगा आ रही है क्या बात समझ में देखो नहीं चार डालेगा तीन लिटर डालेगा उसी समय बारा लिटर निकाल देगा हो तो मतलब नेगेटिव में चला गया सिस्टम पूरा तो बताइए अब पांच बज़े बात से हर घंटे कितना लिटर खाली होगा पांच देखो एक घंटे में ए ने चार लिटर डाला एक घंटे में ए और भी दोनों ने मिलके चार और तीन साट लिटर डाला साट और चार ग्यारा हो गया क्या अब पांच बज़े से ए बीसी तीनों मिलके काम करेंगे तो चार और तीन माइनस बारा माइनस पांच आएगा क्लियर एतनी बात है ना तो साट माइनस बारा कितना हैगा माइनस का पांच इसका मतलब यह है कि हर घंटे पांच लिटर निकलेगा तो ग्यारा लिटर निकलने में पांच और पांच दो घंटे और थोड़ा सा टाइम लगेगा क्या इसा लगता आपको हर घंटे पांच लिटर निकलेगा और ग्यारा लिटर टोटल निकलेगा तो पांच पांच दस दस लिटर दो घंटे में निकल जाए नहीं साथ बज़े तक दस लिटर निकल जाएगा साथ बज़े एक लिटर पानी रह जाएगा के टेंक में एक लिटर निकलने में शायद बारा मिनट रो लगेंगे, साथ बच के बारा मिनट पर टेंग खाली होगा शायद, या फिर छोड़ो, देखो, फॉर्मुला लगा लो, टाइम निकलना है न, तो टाइम बराबर वर्क अपॉन एफिशेंस, अच्छा काम ग्यारा लिटर करना ह बोलो करना है कि नहीं करना है, ग्यारा, काम करना है, ग्यारा लिटर है न, और एफिशेंस ही कितनी है, माइनस पाँच, बोलो है क्या, माइनस तो सिर्फ दिखाने के लिए खाली हो रहा है बाटे निमेरिकली तो पाँच ही उसमें आएगा, यहां तक की बात समझ मैं ही इतना टाइम, तो टाइम वर्क अपोन एफिशेंस से आएगा, ग्यारा बाई पाँच, तब ठीक से देखेंगे, तो दो सही एक बटा पाँच आए गई, यहने कि दो घंटे पूरे, और फिर घंटे का पाँच वाब भाग, तो घंटे का पाँच वाग, आप भी समझते हो लगेंगे, तो पाँच बजे में दो घंटा बारा मिनट आप मिलाइए, साद बच के बारा मिनट पे टेंग खाली हो जाएगा, का पाँच आएप मिलाइवे हो फो पाँच घंटाफसि आप गाँ़ गगन्टापन आपष्ट्वप मिलाइवी जावाब मिलाइव लिए गीमप शॉगरे, चरी फे रहाब डा़ी पयोरे, आपका प्वाब मिलाइवे हो दो लिगर भे का पाँबभी एंटा के पता का हतॉ कर दो कर दो कॉपी कर ले सब फिर बदो हो गिया क्या क्लियर है ये हो गिया कॉपी कर लिया सबी ने ठीक देखो तीन बजे ए को खोला तीन बजे किसको खोला ए को चार बजे बजे को खोलेंगे यानि कि तीन से चार में ए अकेला पानी भर रहा है ए एक गंटे में कितना डलता है चार तो एक गंटे में ए ने चार लिटर पानी डाल दिया क्या बलो क्लियर इतनी बाद अब चार बजे B को भी खोल देंगे तो चार बजे से एवर भी दोनों मिलके भरना चालू करेंगे चार बजे से तो चार से पांच में एवर भी दोनों मिलके कितना पानी डालेंगे चार और तीन साथ प्रती घंटा 4, प्रती घंटा 3 और एक घंटा चला ना है 7 तो 5 बज़े तक 7 और 4 11 लिटर होगी यह टेंक में अब 5 बज़े C को भी खुल दिया तीनों मिलकर जब काम करते हैं तो तीनों का मिला के जो result आता हो जो –5 है मतलब मैं माइनस 5 से पता चलता है टेंक में पानी बढ़ेगा नी प्रती घंटा 5 लिटर घटेगा एक घंटा में 5 लिटर घटेगा तो टेंक खाली होने में कितना टाइम लगेगा यह पुछा है तो 5 बजे से टेंक खाली होना चलो होगा पांच बजे टेंक में पानी था कितना हमारी आदत है बारा की और जाने की मत जाओ बारा की और सवाली बदल गया ना यहां से यह टेंक में पानी ग्यारा लिटर है तो ग्यारा लिटर ही तो खाली होना चालू होगा ना यहां से बारा लिटर का तो कोई मतलब ही नहीं यहां पर अब तो जो ग्यारा है वो ग्यारा खाली होना चालू होगा पांच की चाल से तो 11 लिटर 5 की चाल से 5 की efficiency से कितने टाइम में खाली हो जाएगा? 2 घंटा 12 मिनट तो 5 बजे से 2 घंटा 12 मिनट 7 बच के 12 बजे शाम को खाली हो जाएगा क्लियर है? क्लियर है? ठीक है, चलो Question number 12 पे आजाते हैं, 12 पे तरफ कर दो इसको? तरफ कर दो इसको? सवाल number 12 एक लड़का तथा लड़की मिलकर किसी होच को पानी से भरते हैं लड़का प्रत्यक 3 मिनट में 4 लिटर पानी उड़िलता है तथा लड़की प्रत्यक 4 मिनट में 3 लिटर लड़का 3 मिनट में 4 लिटर तीन मिनट में लड़का चार लिटर और चार मिनट में लड़की 3 लिटर दोनों मिलके 100 लिटर भरने में कितना समय लेंगे? 48 झंसर आएगा इसका उप्शन गलत है दोनों मिलके 100 लिटर भरने में कितना समय लेंगे अब सुनो मेरी बात थोड़ा सा प्राक्टिकल आप खुद सोचिए कि क्या करना चीए दोनों मिलके 100 लिटर भरने में कितना समय लेंगे तो सबसे पहले तो इनका टाइम कॉमन करना पड़ेगा कि दोनों मिलके या तो पांच मिनट में दोनों मिलके कितना लिटर डाल रहे या तो दोनों मिलके दस मिनट में कितना लिटर डाल रहे कोई एक common time बनना पड़ेगा दोनों का फिर वहीं से हिसाब लगाएंगे हम क्योंकि लड़के का 3 मिनट है आने लिए into 4 और into 3. into 4 यहाँ तो into 4 यहाँ भीège into 3 यहाँ टो into 3 यहाँ में. पिर हितनी बात अब देखिये. 12 मिनट में आप देख रहें इसने डाला 16 लिटर और 12 मिनट में इसने डाला 9 लिटर तो आप देखिये जरह 12 मिनट में दोनों ने मिलके 25 लिटर पानी टेंक में इकठा कर दिया की ने कर दिया बताओ जरा उसी 12 मिनट में उसने 16 लिटर डाला मतलब ऐसा मान लो ठीक 12 बज़े दोनों ने डालना चालो किया और 12 बचके 12 मिनट तक 12 बज़े से 12 बचके 12 मिनट तक तो बारा बारा चोविस मत कर देना बारा ही मिनट हुआ ना घड़ी का टाइम तो अरे बारा मिनट में A ने भी डाला B ने भी डाला तो बारा मिनट में पच्चिस हुआ ना क्या चोविस मिनट लगे क्या समझारी बात तो बारा मिनट में 48 मिनट है न ये 24 तो नहीं आएगा न बारा ही आएगा न बारा से बारा बचके बारा तो दोनों ने मिला के बारा मिनट काम किया तो टाइम 24 मिनट थोड़ी न हुआ 13, 14, 15 तो कुछ नहीं एजी है आप ही कर लो क्यों तो क्या LHS, RHS क्या LHS, RHS जिसे अच्छा उससे लड़का तीन मिनट में चार लिटर हो जाएगा न देखो, लड़का यने की बॉय तीन मिनट में कितना भरता है? चार लिटर लड़की यने की गर्ल चार मिनट में कितना भरती है? तीन लिटर ये दोनों मिलके कितने टाइम में सो लिटर भरेंगे? आया समझे? बस यहां से बी और जी का वेल्यो आएगा यहां रख देना तो आजाएगा एक्सका वेल्यो आपका है ना? किसको? उदर वाले को? सुनिये आपकी स्क्रीन पर ये जी यहां आएगा 16 और 9 तो बी बराबर 16 और जी बराबर 9 आजाएगा क्या? अरे जी को यहां लाओ ये 3 तीन 9 हो गया 4 चुक 16 हो गया तो बी बटा जी का मान 16 बटा दो हुआ क्या नि उपा? बो लो क्लियर है? तो ले लो इम दोनों को आप एक इसको ले लो और एक इसको ले लो G की जग़ क्या रखोगे 9 9 इंटू 4 भाई 3 G की जग़ 9 B की जग़ 16 G की जग़ 9 तो 25 इंटू X by 200 आएगा ये बुला आएगा के नहीं आएगा G का वेल्यू 9 और B का वेल्यू 16 G का वेल्यू 9 ऐसे करके तो 25 से सो चार वा 3 तीया 9, 4 तीया 12, 12, 14, 14 आगिया X बड़ाबर बड़ता लिस अजया प्राइबर बड़ता लिस अजया प्राइबर बड़ता लिस अजया वेल्यू 16 हाँ मिटा दो इसको हो गिया क्या ये ठीक हाँ सवाल नंबर 13 कर लोगे 12 पंप 12 पंप 6 घंटा प्रति दिन होके 15 दिन ऐसे कितने पंप तुमान लेते X पंप 9 घंटे प्रति दिन करके 12 दिन है ना चलो पंप से पंप कैंसल बारा से बारा कैंसल तीन से तीन बार तीन से दो बार तीन से पांच बार दस आ जाएगे X बराबा कि एतना इससे सवाल हमने बारा पंप 6 घंटा प्रति दिन 15 दिन सेम से चाओदा और 15 बिल्कुल से मैं कर लेना नहीं आए तो फिर बता दोंगा है ना इजी एससे बलके चाओदा नंबर चाओदा नंबर में है 9 नल 20 मिनट बराबर 15 मिनट कितने नल तो X नल और 15 मिनट मिनट से मिनट कैंसल नल से नल कैंसल पांस से चार बार पांस से तीन बार तीन से तीन बार X बराबर कितना आया है या बारा चलो 15 अब कर लेना है ना Type 3 पे आ जाओ जरो Type 3 में व्यापम में आए हुए questions का collection दिया है मैंने पूरा Type 3 रुको रुको शान्ती रखो शान्ती रखो है ना यह तो बहुत ही नॉर्मल कुश्चन से इजी इजी में कुछ ही नहीं है पहला सवाल कर लोगे आप, दूसरा कर लोगे आप, तिसरा कर लोगे आप, चोथवा हो सकता है बताना पड़े हाँ चोथे को भी थोड़ा सा साइड में रखें आता हूं मैं, पहले जो जो कर लेंगे उनका सेट कर लेते पाचवा कर लेंगे आप, छटा, छटे को भी थोड़ा होल्ड पे रख लेते, चोथा और छटा हो सकता बताना पड़े साथवा कर लेंगे आप, आठवा शायद बताना पड़े, नो कर लेंगे आप, दसवा बिलकुल नहीं बताना पड़े 3 पाई 3 into 10 बराबर x into 2 बराबर 15 कैसी बाते करते हो यार बताना पड़े 11 11 कर लोगे आप 12 हवा कर लेंगे आप 13 हवा भी कर लेंगे आप 14 नमबर भी कर लेंगे आप 15 नमबर 6 तरमिती का है वो अभी हम नहीं करेंगे 6 तरमिती, mensuration सोला पे आजाईए सोला भी कर लेंगे आप सत्रह भी कर लेंगे आप अठारा भी कर लेंगे आप उननिस भी कर लेंगे आप और बीस भी कर लेंगे आप तब बचाए चोथा छटा अठवा चोथे का क्या करना है ये बतादो जरा चलो चोथा वाला सवल देखो टाइप थरी का बहुत इजी इजी कोश्चन आये हैं आपके एक्जाम में है ना सवाल नंबर चार टाइप थरी एबी सी छे घंटे में भरते हैं एबी सी तीनों मिलकर छे घंटे में भरते हैं दो घंटे चलने के बाद एबंध हो गिया यहने कि तीनों मिलकर कितने घंटे चले हैं दो घंटे चलने के बाद एबंध हो गिया यहने कि बाकी का काम बी और सी ने किया बी और सी ने कितने टाइम में किया आठ घंटे में ऐसा सवाल हमसे बोला अब आप देखो ABC तीनों मिलके 6 गंटे में भरते हैं तो आप जानते हो ABC 6 गंटे में भरते हैं तो ABC ने केवल 2 गंटे काम किया तो सिद्धी सी बात है ABC का 4 गंटे का काम बचा है जो B प्लस C ने 8 गंटे में किया है ना अब किस से करवाना है A अकेला कितने घंटे में करेगा तो X बस क्या बच्चा आब इसमें हो गया सबाद देखो कहानी क्या है सुली और भी इजीली हो सकता था है हाँ नहीं ऐसा उसने ऐसा थोड़े ना बोला के B और तोटल मिला के टाइम आट घंटे है कितनी असी बाढ़ दो नो फटा फटा हाँ सुनी हाँ आप क्या कह रहे हैं दो घंटे चलने बाद ना ले को बंद करने बी और उसी उसे आठ घंटे में भर पाते हैं हाँ तो सुनो देखो कहानी क्या है अरे उदर बाढ़ देंगे हाँ आजाएगा सब के पास आप इदर धियान दो सब है ना ABC तीनो मिलके छे घंटे में पुरा टैंक भर देते हैं भर देते हैं अब उन्हें क्या बोला दो घंटे चलने के बाद दो घंटे कोन चला ABC तीनो लेग्वेच का इंटेंशन समझो ना ABC छे घंटे में भर देते हैं दो घंटे चलने के बाद ए बंध हो गया तो दो घंटे में कोन चला तीनो चले के नहीं चले दो घंटे तीनो चले फिर ए बंध हो गया फिर उसके बाद B और C आठ घंटे में भर पाते हैं कोई प्रॉब्लम है कि इसमें कहा दिक्कत आ रही है यसा थोड़े न बोला कि पूरा टेंक को भरने में 8 गंटे लगे तो फिर 8 में से 2 जाते तो फिर 6 बसते पूरा टेंक भरने में 8 गंटे थोड़े न लगे जो remaining बचा उसके लिए 2 और सी 8 गंटे में भर पाते हो एको बन कर दिया बी और सी 8 गंटे में भर पाते हैं बी और सी 8 गंटाइ चल उनो 6 बार A प्लस B प्लस C में से इस पूरे को लो आप this is LHS and this is RHS यह पूरा RHS यह LHS है 6 बार A प्लस B प्लस C में से 2 बार A प्लस B प्लस C आकर माइनस होगा तो बताओ चार बार A प्लस B प्लस C बचेगा क्या छे बार A प्लस B प्लस C मैसे दो बार A प्लस B प्लस C माइनस होगा चार बार A प्लस B प्लस C बचेगा के नहीं बचेगा बराबर में B प्लस C आठ बार बचा बोलो बचा के नहीं बचा हाँ अब 4 सेट है B प्लस C के है के नहीं है B प्लस C के 4 सेट B प्लस C के 4 सेट उदर जाके माइनस होंगे 8 सेट में से तो B प्लस C के 4 ही सेट बचेंगे उदर और इधर A कितने बचे 4 अरे 4 बार A है और 4 बार B प्लस C है 4 बार A है और 4 बार B प्लस C है तो 8 बार B प्लस C मेंसे 4 बार B प्लस C माइनस हुआ, 4 बार B प्लस C बचा के नहीं बचा, और इधर A कितने बचे, 4 बचे के नहीं बचे, 4 से 4 कैंसल मतलब आप देख पा रहें, A और B प्लस C बिल्कुल सेम बताया है, बताओ A और B प्लस C बरावर बताया के नहीं बताया है, नहीं आया है calculation समझ में छे पार A-B-C मेंसे दो भार A-B-C आके माईनस होगा चार बार A-B-C बचेगा कि नहीं बचेगा और बरावर B-C वो 8-6 वैसे के वैसे तो 4-6 B-C के हैं इधर LHS में तो 4-6 8-6 मेंसे जाके माईनस होगे 4-6 B-C के बचेंगे उधर और इधीर 4 A कितनी बार है? 4 बार 4-4 कांसाल बताइए A Exactly B Plus C कе बराबर है के नहीं है? बोलो है की नहीं है तो A Exactly किसके बराबर है? B Plus C की clear? तो A اور B Plus C अपस में बराबर है अब आप इसके साथ आना इस सर्कल को ले लो A اور B Plus C बराबर है इसका मतलब यह है 1 by 1 इसको ऐसा लिख सकते है B plus C आएगा कुछ नहीं बचा 1 by 1 A बराबर भी 1 और B plus C भी 1 तो A की जगह भी 1 रखेंगे आप और B plus C की जगह भी क्या रखेंगे 1 तो 2 into 6 total इसका result 12 आजाएगा क्या बोलो आजाएगा A 1 और B plus C भी 1 यानि कि total 2 2 6 आजाएगा है बराबर A का value 1 तो 1 into X बताएगे X आजाएगा क्या है तो बस अंसर आगिया 12 और रहे है होगिया सौल रिशियो से भी हो जाता है होगिया जाएगा है होगिया क्या लिखो लिखो उसको जिन लोगों ने time and work नहीं पढ़ा था उनके लिए सवाल थोड़ा से difficult होगा क्योंकि time and work में जो method सीखे थी वो method हम लगा रहे हैं है ना तो load नहीं लेना ठीक है फिर सरी cover हो जाएगा topic क्टो जाएगा है पिर सर्थ यहीं लेखोप्त प्रबबबबबबना लोगा है एप पर क्लासेज देख रहे हैं और रिपीट करके अगले संडे टेस्ट है आने वाले संडे को है न तो एप से बहुत अच्छे से रिविजन कर सकते हैं आप लोग चीज़ों को बार बार रिपीटेशन में देख देख कर टेस्ट के महत्वों को समझना जैसे इसकुल में होता था टेस्ट है तो बड़ा प्रेशर आ जाता था भेंकर एसा आ रहा है क्या इसलिए तो सिलेक्शन नहीं होते एक एक बार में यह तो दिक्कत है इसकुल में तो किसा डर जाता था विद्यारती टेस्ट थे टेस्ट में नहीं लाए तो मारेंगे घर पर बताएं यहाँ कोई डर ही नहीं है मिटा दू इसको रफ कर दू देखो इसको यदि आपको शॉर्ट में करना होता अल्मस्ट ओरली हो जाता है सवाल ABC तीनों मिलके छे दिन में कर लेते ABC ने दो दिन कर लिया तो ABC का चार दिन का काम बचा है जो B पलस C ने आर दिन में किया ABC तीनों मिलके छे दिन में पुरा काम कर लेते बोला है अब ABC ने यदि छे में से दो दिन कर लिया तो ABC का चार दिन का काम बचा है तो ABC का चार दिन का काम B प्लस C ने आठ दिन में किया यानि कि ABC का चार दिन का काम ABC का चार दिन का काम B प्लस C के आठ दिन के काम के बराबर है इसको solve करोगे तो A और B प्लस C बराबर बराबर आ जाएंगे यानि कि A और B प्लस C की efficiency का ratio क्या हो गया one ratio पतलब A और B प्लस C बिलकुल बराबर है यह चीज़ almost orally आपको पकड़ में आएगी A से B प्लस C का ratio क्या है one ratio अब हमें A प्लस B प्लस C दिया है और A मांगा है A प्लस B प्लस C का 6 दिन दिया है और A हमको निकालने को बोला है तो A प्लस B प्लस C और A में competition है तो A तो है A प्लस B प्लस C बना ले A प्लस B प्लस C 1 और 1 2 बन जाएगा अब हमें A प्लस B प्लस C और A से क्यावल मतलब है तो B प्लस C को बीच में से हटा दो efficiency का ratio 1 से 2 है तो A और A प्लस B प्लस C के time का ratio 2 ratio 1 एक बराबर 12 दिया है सो रिच्छे A प्लस B प्लस C का time एक unit बराबर 6 दिन तो 2 बराबर एक का time 12 दिन ठीक है जैसे लेना है वेसे लेलो practice पर डिपेंड करता है आपको कौन से method से करना है clear वो भी कोई lending नहीं जादा है ना सवाल ये है लेकिन ये method मैंने बताया था अब आपको याद आ रहा है ये method बताया था confidence आ रहा है इसको के भूल गए सब exam याद रखने से निकलेगा याद करने से exam निकलेगा है ना याद नहीं रखोगे तो कोई मतलब ही नहीं है इतने सारे topic कैसे रखोगे आप याद उसी पर काम करना है चल चोथे के बाद कौन सा छटा बता दूँ इसको रफ कर दूँ किया बोलिए मिटा दू इसको है ना कुशन नमबर सेक्स एक pump एक टेंक में 1200 लिटर पानी भरता है जिसके बाद वहाँ 60% खाली है देखो यह टेंक के 1200 लिटर भर दिया कितना भर दिया इसको 1200 1200 लिटर भरने के बाद जो खाली है वो 60% है तो यदि 60% खाली है तो भरा हुआ फिर 40% हुआ के नहीं हुआ क्योंकि पूरा टेंक अपने आप में कितना है 100% 1200 लिटर भर जाने एक बाद खाली वाला 60% है तो भरने वाला 100 में 60 गया 40 बचा के नहीं बचा अब क्या मांगा है कहा है हाँ इसे पूरा भरने के लिए कितने पानी और आवश्यक होगा है नहीं कि 60% का वेल्यू मांगा है कितने पानी की जरुरत होगी तो एदि 40% 1200 तो 60% 1800 लिटर आएगा क्या 40% बराबर 1200 तो 60% बराबर कितना पता चल जाएगा कितना पानी होड़ लगेगा तो 40% 1200 है तो 60% कितना आएगा 18 40% 1200 है तो 60% कितना है 1800 यह पता लग जाएगा 40% 1200 60% 1800 कैसे हुआ निकाल लेंगे ना 1% 30 लिटर तो 60% 60 into 30 1800 लिटर आठवा देख लेते इसके बाद क्या अंसर आएगा इसका पाच क्या आएगा क्या हूँ छ ले खीक, तो 50 तोppt कितना आएगा हाँ लेक पाइशqua मक्योंалась दो फ़स्वार्च रहा हूँ तो मिटा दू क्या इसको सवाल नमबर आठ कुश्चन नमबर एक एक नल आठ घंटे में एक टेंक को भर सकता है एक टेंक है इस टेंक को एक नल कितने टाइम में भर सकता है आठ घंटे में भर सकता है ना इस टेंक को ठीक है अब आधा टेंक भरने के बाद अब पूरा आठ गंटे में भर रहा है तो आप ही बताईए आधा टेंग कितने में भर गया होगा चार गंटे में है ना बाकि आधा बचा है आधा टेंग है ना आधा टेंग भर जाने के बाद तो आधा टेंग तो भर गया भहिया चार गंटे में इसके बाद तीन समान नल और खुले गए यानिकि अभी काम करने वाला एक आदमी था एक नल था अब बताओ चार नल काम करेंगे क्या वेरी गुड़ क्या बात है बहुत बड़ी अभी काम करने वाले कितने नल थे एक आदा बर जाने वाद तीन समान नल और खुल दिये तो एक और तीन कितने काम कर रहे हैं अच्छा अच्छा एक आदमी किसी काम को करता है अच्छा काम बराबर है दोनों केसमे आदा आदा सेम बर के एक आदमी किसी काम को चार घंटे में करता है तो चार आदमी उसी काम को एक चोथा ही समय में कर देंगे जैसे एक आदमी किसी काम को बीस घंटे में कर रहा है तो चार आदमी मिल जाएं तो समय एक चोथा ही लगेगा अच्छा मजदूर डबल करने पर समय आधा हो जाता है क्या मजदूरों की संख्या दुबनी कर दो तो लगने वाला समय आदा होता है तो मजदूरों की संख्या चार गुनी कर दो तो लगने वाला समय एक चोथाई हो जाएगा अरे लगाओ ना थोड़ा दिमाग या मजदूर डबल कर दो तो समय आदा तो मजदूर चार गुना करने समय एक चोथाई तो आप ही देखिए काम करने वाले लोग चार गुना तो समय एक चोथाई हो जाएगा उसी काम के लिए तो चार का एक चोथाई एक गंटा लगेगा किवन तो टेंक को भरने में टोटल एक और चार पांच घंटे लगे क्या कितने घंटे लगे पांच अब सुनो इसको ऐसे कर लो अच्छा काम से में दोनों केस में आधाधा एक नल जिस काम को चार घंटे में करता है उसी काम को चार नल कितने घंटे में करेंगे X में ऐसे भी निकाल सकते हैं जिस काम को एक नल चार घंटे में करता है उसी काम को चार नल कितने घंटे में करेंगे X में तो एक नल जिस काम को चार घंटे में कर रहा है उतने ही काम को चार नल कितने घंटे में करेंगे एकस में तो नल से नल कैंसल चार से चार कैंसल एकस का वेल्यू बनाया क्या तो बताइए एक घंटा लगेगा किन लगेगा अरे बोला करो तो चार और एक पांच घंटे लग गए पुरा भरने में कि आया समझ में एक गंटा केसे आया अरे आया होगा यार आया के नहीं आया बताओ अब मजदूर चार गुना करेंगे समय एक चोथा ही लगेगा तो अब लगता है तो मैं क्या करूं बताओं हाँ क्या बोल रहे हूं क्या बोल रहे हैं फिर से बोलो होगे है यह सवाल समझ में आए आपको व्यापम वाले एक्जाम वाले इसे छोटे छोटे बेसिक बेसिक सवाल पुस्ते उन्हीं में गाड़ी उलच जाती है इतना अच्छा अच्छा पढ़ने हैं और छोटे उटे सवाल में आप उलच जाओगे तो कोई मतलब थोड़ी ना है करना है इसे सवाल हो आयोगा कुश्यन है व्यापम में अब इसमें नड़ टंकी का तो कोई यूज ही नहीं था नॉर्मल प्रैक्टीकल ग्यान है तो बस नो दर्स ग्यारा बारा तेरा चौदा बाकित सब करने लाए कि पंदरा वाला छोड़ देना है न हाँ हाँ नया चप्टर है न समयकार जो पाई पो टंकी का टेस्ट है आने वाले संडे को है न ये जो क्लासेज है इनका रिवीजन क्रपया करे आपको एप पर जो क्लास मिल रही है उसका इंपोर्टेंस समझो ये जो टेस्ट है इन टेस्ट का लोड आपके दिमाग पर अरे आई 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 टी के तीन चार लोगों गलत जगा के बिट गए हाँ इनर सुनो मेरी बात है न ठीक है आप तो आई एस के विद्धियार थी आप वै आप हम में क्यों ब बोलने दो दो मिनट बहुत महत्पुन बात बोल रहा हूं सीरियसली लेना थोड़ा है ना देखो एक कितने सारे टॉपिक है पता है आपको लगभग 25 टॉपिक है आपके सले बस है मानलो आपका पहला टॉपिक टाइम एंड वर्क हुआ फिर पाइपेंड सिस्टन हुआ कि यहाँ पे सेव करके रखना है उसकी कुछ प्लानिंग करी है आपने पता है प्रॉब्लम आती क्या है समस्य यह आती है यह देखो हांसर इनको सब आता है इनको इधर देखा सुनो मेरी बात तो समस्य यह है सिलेक्शन ना होने का जो रीजन है गणित अच्छा नहीं हुआ यह नहीं हुआ वो नहीं हुआ उसका कारण है कि क्लास आने की तो प्लानिंग है लेकिन क्लासेज में जो इतना सारा पढ़ रहे हुआ उसको मेमोरी में सेव करने की प्लानिंग नहीं करते है आप लोग क्या आपने कोई लिखित में कोई रिटन में कोई प्लानिंग किये ड समझ में तो सब कोई आ रहा है लेकिन समस्या का हैं कोन उसको सेव घर के रख पा रहा है समझारी बात क्लियर और हम बहुत अच्छे लेवल तक पढ़ रहे हैं चीजों को आपके व्यापम में बहुत इजी लेवल आता है ठीक है तो कहीं कोई समस्या है ही नहीं पूरे में से नंबर आप गणित में लेके आ सकते हैं लेकिन एक ही समस्या है केवल के जो डेटा पढ़ते जा रहे है इसको मेमोरी में आपको सेव गर के रखना है समझारी बात आपने टाइम एंड वर्क पढ़ाया थी छे साथ दिन तक टाइम एंड वर्क के दर्शन नहीं किये फिर से भूल जाओ गया जीरो हो सब आप जो सातर दिन आया ना क्लास में वो जीरो हो गया बिल्कुल और इससे होगा क्या आप चोथा पांचवा टॉपिक जब पढ़ोगे चोथा पांचवा टॉपिक पढ़ते पढ़ते जो आपने पहला टॉपिक पढ़ा था यादि उसका सवा गलती से दरदर देखने में आगिया और वो नहीं बना तो दिमाग ऐसा खराब होगा कि जो पांचवा टॉपिक चल रहा होगा वहां से भी जाओगे फिर पहला टॉपिक नहीं बना फिर आप दूसरा टॉपिक देखोगे उसका भी सवाल नहीं बनेगा तीसरे चोथे का भी आप पर क्लासेज ये बहुत अच्छा तरीका है चीजों की कनेक्टिविटी बनाए रखने का बस आपको इतना सा काम करना है कि किसी तरह टॉपिक से रिस्ता जोड़े रखें इस शिट के ही दर्शन करो हर दिन हर तीन-चार दिन में लेकिन देखो हाँ ये सवाल इसे किया था हाँ ये सवाल हाँ ऐसे ऐसे किया था ये सवाल याद नहीं आ रहा हाँ ये सवाल वेसे किया था फिर ये सवाल तो याद ही नहीं आ रहा ये सवाल भूल गया हमें अब क्या करें तो वीडियो निकाल के देख लो या फिर नोट्स निकाल के देख लो समझ आरी बात कोई कमी नहीं है हमारे पास यदि हम करना चाहें तो समझारी बात आज ही मैं आपको बता देता हूँ आपको गणित आएगा के नहीं आएगा यदि आपने इन चीजों को सेयो करने की प्लैनिंग नी करी डेली टाइम के इसाब से प्लैनिंग नी बने नहीं लिखित में तो 6 बाइने बाद आपके हाथ जीरो लगेगा कोई मतलब नहीं आज में क्लास आने का समझारी बात में क्या बूल रहा हूँ है ना ये सच है इस कहाने का ठीक है तो हमको क्या करना है डाइरी पेन लाना है लाओगे फिर उसमें दिन भर के टाइम को कट करके लिखना है कि भाई आइस टाइम डेली में इस टॉपिक को देखोंगा फिर सोचो फिर कितने टॉपिक हो जाएंगे आज से मतलब महिने बार बात तो आपके पास 8-10 टॉपिक इकठा हो जाएंगे फिर उन 8-10 टॉपिक को इकठा प्लानिंग है इकठा रिवाइस कर लेगी फिर 8-10 के बाद 2-3 महिने का वेट करोगे तो 12-15 टॉपिक हो जाएंगे और भी जादा इतने सारे टॉपिक को इकठा कैसे रिवाइस करोगे कोई प्लानिंग है दोई टॉपिक का सेटल्मेंट नी जमा पारे हम तो 10-12 टॉपिक के साथ कैसे क्या करेगे समझारी बात और जब 10-12 टॉपिक आएंगे आपकी उम्मीद ही छुड़ चुकी होगी कि क्या रिवाइस करे है आप छोड़ो जो चल रहा है वो चलने दो क्लास आओगे आधा मन लगेगा आधा नहीं लगेगा पता है होता क्या है आप लगबग 70-80 लोग बेठे हो रिकोर्ड रहा है पिछले 10-11 साल से पढ़ा रहा है जनवरी 2011 से पढ़ाना चलू करा था बिलने 11 साल है यह ठीक है रिकोर्ड रहा है तब से अभी तक का और यह दुनिया का ही रिकोर्ड है मतलब कि यदि क्लास सो बच्चों से स्टार्ट होता तो हमें ऐसा नहीं करना है समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है मैं क्या भॉल रहा हूँ ठीक है आपकी गाड़े यदि आज आप अलेर्ट नहीं हुए ना तो मैं आज ही आपक भविश्य बता दे रहा हूं यहीं पर यदि आज ही आप अलेर्ट नहीं हुए तो आज ही आपका भविश्य तेय है आप ये गड़ित नहीं पढ़ोगे छोड़के भाग जाओगे इसको समझारी बात ये जो टेस्ट है ना ये टेस्ट एक बहाना है जिसकी वज़े से आपके उपर लोड आए कि हाँ भाईया दो टॉपिक का टेस्ट है तो इसको पढ़ना है तो ये लोड आपके उपर आना चाहिए अब लोड तो आई नहीं रहा आपके उपर समझारी बात ठीक है तो मैं फिर से बोल रहा हूँ मैं आज ही बता दे रहा हूँ यदि आप रिवीजन नहीं कर पा रहे हो चीजों को रिवाइस करने की प्लानिंग नहीं कर रहे हो तो आपका आज में पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं आप दूसरी बार आओगे पढ़ने समझारी बात दूसरी बार नहीं कर आप तिसरी बार आओगे और दो-तिन बार में छोड़के बाद जाओगे आप इस घर समझारी बाद मैट्स का ये नियम है ठीक है तो जो टेस्ट है ये एक बहाना है कि आप से चीजे रटवाए करवाए ये जो एप पर क्लासेज मिल रही है ये इतना अच्छा बहाना है चीजों को रिवाइस करने का इतना शौट तरीका होगी आपके पास सुबे उठो दो क्लास खोल कर देख लो रात को सोते समय क्लास खोल कर देख लो समझ आरी बाद इससे अच्छी सुविधा हो इनी सकती तो इनका महत्व समझना जरूरी है समझ आई बाद बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे आपने सुना, बहुत बहुत धन्यवाद चलो, अब आजाते हैं अगले टॉपिक, पे टाइम कितना बचाए का आदा घंटा बचाए भी ये किस से लिया था मैंने चलो, सुनो जिसका दूसरी चीज़ एक को रम बता दू बहुत अच्छे से ओन्लाइन से एक नफरत सी होती ही लोगों को वो छोड़ दो, समय के साथ परिवर्तन नहीं लाओगे तो पिछड़ जाओगे ओन्लाइन से नफरत मत करो समझ आरी बाद, ओन्लाइन को एक्सेप्ट करो घर में जाके क्लासेस को देखो जब फाइदा मिलेगा तो महत्व समझ में आ जाएगा फिर है ना, तो जो मान सिखता है ना एक बिल्कुल टिपिकल वाली के नहीं ओन्लाइन को पढ़ना ही नहीं है, ऐसा नहीं है ओफलाइन पढ़ रहे हैं, उस क्लास को ओन्लाइन घर में जाके देखना है, समय के साथ नहीं बदलो के दुनिया आगे रहे जाएगी पिछड़ जाओगे समझ आरी बाद